नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज चक्र में। मैं अभिसार शर्मा। मौसम बहुत खूबसूरत है, जबरदस्त रूमानियत है फिजा में, मगर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के लिए मौसम चाहे जितना भी खूबसूरत हो, वो एक ही राग गाते हैं। उनकी सुई एक ही जगह पर अटकी रहती है और वो है tukde tukde gang. जी हां, किसानों के साथ एक तरफ तो बातचीत करने का ढोंग और दूसरी तरफ उन्हें बदनाम करने की कोई कसर नहीं छोड़ी जा रही। केंद्र में ये मंत्री मिस्टर दानवे ने यह कहा था कि अब किसानों के आंदोलन के पीछे चीन और पाकिस्तान का हाथ है। जब मैंने ये मुद्दा इसी मंच पर यानी कि न्यूज़ क्लिक पर उठाया था तो आप लोगों में से कई लोगों ने कहा था कि ये तो एक एकमात्र एक मंत्री है, वो पूरे modi सरकार का रवैया थोड़ा ना हो सकता है। मगर अब उसे एक कदम आगे जाके कई मंत्री, कई जिम्मेदार मंत्री, कई ताकतवर मंत्री उससे भी बुरा बुरा कह रहे हैं। आपकी स्क्रीन पर ये हैं इस्तीफा प्रसाद जी, आ, माफ कीजिएगा Ravi Shankar Prasad जी। दरअसल दिक्कत ये है कि जब ये विपक्ष में हुआ करते थे तो हर छोटी चीज के लिए ये लोगों का इस्तीफा मांगा करते थे। अब तो खैर तेवर ही अलग है। तो Ravi Shankar Prasad ये कह रहे हैं कि इस वक्त जो किसानों का आंदोलन चल रहा है आ, उस पर tukde tukde gang का कब्जा हो गया है या tukde tukde gang के हाथ में जाने का खतरा बना हुआ है। आज मैं Ravi Shankar Prasad जी से पूछना चाहता हूं, Ravi Shankar Prasad जी, आज तक जो आपने बातचीत की है किसानों के साथ, क्या किसानों के साथ बातचीत में आपने उनसे कहा है कि आप लोग tukde tukde gang के हाथों में मोहरे बनकर रह गए हो? और वो बात भूल जाइए। आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये खबर देखिए, जब गृह मंत्रालय से सूचना के अधिकार के अंतर्गत पूछा गया था कि भाई ये tukde tukde gang है कौन, तो क्या आप जानते हैं गृह मंत्रालय का क्या जवाब था? कि हमें नहीं पता ये tukde tukde gang कौन है, कहां पाया जाता है, कैसा दिखता है। ये एक आधिकारिक जवाब में देश के गृह मंत्रालय, जिसके मुखिया ये शख्स यानी कि माननीय amit shah हैं, उन्होंने दिया था। तो आज मैं Ravi Shankar Prasad जी से पूछना चाहता हूं कि जब आप ये कह रहे हैं कि किसानों का आंदोलन जो है वो tukde tukde gang का मोहरा बनता जा रहा है या उसकी गिरफ्त में आने का खतरा हो गया है, तो कृपया tukde tukde gang की परिभाषा तो बताएं, क्योंकि आज न्यूज चक्र में कुछ देर बाद जाके मैं आपसे मिलवाने जाऊंगा tukde tukde gang के।
और इत्तेफाकन ये जो tukde tukde gang है वो भारतीय जनता पार्टी और उन्हीं की सोच से जुड़े हुए हैं। कौन है आगे जाके, मगर उससे पहले आपकी स्क्रीन पर देश के रक्षा मंत्री rajnath singh। rajnath singh अपने इस बयान में कह रहे हैं कि जब भी कोई किसान आंदोलन कर रहा हो तो ये मत देखो वो किसकी संस्था से है, ये मत पूछो कि उसकी क्या मंशा है, बस उसका समर्थन कर डालो। ये बात अलग है कि रक्षा मंत्री ने यह बयान तब दिया था जब वो विपक्ष में थे, यानी कि जो बात विपक्ष में कही सत्ता में आकर तेवर बदल गए। सुनिए राजनाथ जी को।
मेरी जानकारी में यह नहीं था कि यहां पर कोई धरना चल रहा है, और जो हमारी जानकारी में पहले रहता तो मैं समझता हूं कि जिस दिन धरना किसानों का प्रारंभ हुआ था उसी दिन मैं इस धरना स्थल पर आ गया होता अपना समर्थन, समर्थन देने के लिए। हम कभी यह नहीं देखते हैं किस पार्टी का, किस संगठन का कोई आंदोलन है अथवा कार्यक्रम है। हमारी नजर यदि देखती है तो केवल देखती है जहां पर भी इस हिंदुस्तान में किसान बैठा होगा तो यह नहीं देखना चाहिए कि वह कहां है, किस संगठन से जुड़ा है, किस पार्टी से जुड़ा है। सदैव उस स्थान पर rajnath singh हाजिर होने की कोशिश करते हैं।
मगर मैं फिर लौटना चाहूंगा। रविशंकर जी, कृपया बताने का प्रयास करें कि ये tukde tukde gang कौन है, क्योंकि आपकी अपनी सरकार को नहीं मालूम कि ये tukde tukde gang कौन है। ये ऐसा तो नहीं है कि जब आपको राजनीति करनी होती है तब आप ये शिगुफा छोड़ देते हैं, क्योंकि देश की जनता को तो आप मूर्ख समझते हैं। किसानों को भी आपने मूर्ख समझने का की गलती कर दी थी। आज वो किसान आपको बतला रहा है अपने अहिंसात्मक तरीके से, अपने सभ्य तरीके से कि आंदोलन किस तरह से किया जाता है, और उसके इस आंदोलन में उसकी पूरी कोशिश है कि आम जनता को कोई परेशानी ना हो। उस किसान को आप tukde tukde gang बता रहे हैं और आपके पास खुद के जवाब नहीं है कि ये tukde tukde gang दिखता कैसे है, किस जंगल में पाया जाता है। आगे मैं बताऊंगा। अब इन पर गौर कीजिए। Piyush Goyal साहब बहुत ही प्रभावशाली मंत्री हैं। ये कहते हैं कि अगर किसान जो हैं वामपंथियों और नक्सली के प्रभाव से बाहर आ जाएं तो उन्हें किसान बिल के फायदे दिखने शुरू हो जाएंगे। देखिए, दिक्कत क्या है सरकार के साथ कि ये लोग खुद के अलावा बाकी सबको ना समझ समझते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि अगर कोई भी इनके खिलाफ बोले तो वो सिर्फ गुमराह होकर बोल रहा है। हम्म? क्योंकि इसी मंच पर कुछ दिनों पहले मैंने आपको बताया था कि जब भी भारतीय जनता पार्टी या modi सरकार के खिलाफ कोई भी जाता है तो इनका एक ही तुरुप का पत्ता फेंकते हैं ये लोग। इनके पास एक ही संजीवनी है कि सामने वाले को यह बतला दो कि ये जो है गुमराह हो चुका है। हम्म, चाहे वन रैंक वन पेंशन पर सेना के जो वरिष्ठ अफसर हैं वो प्रदर्शन कर रहे थे तो ये कह दो कि ये लोग विपक्ष के हाथों गुमराह हो गए हैं। जो लोग नोटबंदी में प्रदर्शन कर रहे थे तो उनके बारे में कह दो कि ये लोग गुमराह हो चुके हैं। नागरिकता बिल के खिलाफ जो लोग प्रदर्शन कर रहे थे उनके बारे में कह दो कि भाई मुसलमानों को गुमराह किया जा रहा है। जीएसटी पर जो अपनी बात रख रहा हो उसके बारे में कह दो कि वो गुमराह हो चुका है। इनके पास ले देखे यही एक शुगुफा है, इनके पास यही एक तरीका है। और ये माननीय Piyush Goyal, Piyush Goyal जी के बारे में समझने के लिए मैं सिर्फ एक खबर आपको बताना चाहता हूं। उससे पहले मैं आपको ये बतलाऊंगा कि इस देश के जो धन्ना सेठ है ना, मुंबई का जो कॉरपोरेट जगत है, जितनी करीबी इस शख्स की मुंबई के देश के कॉरपोरेट उद्योग से है, उसकी शायद modi सरकार में किसी मंत्री के साथ नहीं है। यही नहीं, जो खबर अब मैं आपको बतलाने वाला हूं, अगर किसी और पार्टी के साथ हुआ होता तो या तो उसने इस्तीफा दे दिया होता उस मंत्री ने, या कम से कम भारतीय जनता पार्टी विपक्ष में होती तो उसका इस्तीफा जरूर मानती। खबर क्या है वो आपकी स्क्रीन पर है। Piyush Goyal पर वायर की खबर देखिए। नैतिकता को ताक पर रखकर Piyush Goyal ने पीरामल समूह को बेचे अपने कंपनी के शेयर। खबर आगे क्या कहती है? नरेंद्र modi सरकार में मंत्री बनने के बाद वरिष्ठ भाजपा नेता Piyush Goyal ने उनके और उनकी पत्नी के स्वामित्व यानी मालिकाना हक वाली कंपनी, एक निजी कंपनी का पूरा जो ओनरशिप है, चुपचाप इसके बाजार मूल्य से करीब 1000 गुना मूल्य पर अजय पीरामल के स्वामित्व वाली एक कंपनी को बेच दिया। अरबपति पीरामल की बिजली समेत इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में काफी दिलचस्पी है। इस व्यापारिक समझौते का या इस व्यापारिक सौदे का अब तक खुलासा नहीं हुआ था। यह बिक्री 14 सितंबर 2014 को यानी गोयल के मंत्री बनने के 4 महीने के बाद हुई। तो क्या उस वक्त गोयल पर कोई कार्रवाई हुई थी? तो देखा आपने, साफ तौर पर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। कायदे से पीयूष जी को इस्तीफा देना चाहिए था, मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ। मगर दूसरों को पाठ पढ़ाने के लिए इनके पास बहुत कुछ है कहने के लिए। मैं आपको बतला दूं कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी और उसके मंत्री किसान को बदनाम कर रहे हैं, इसको लेकर प्रतिक्रियाएं भी हो रही हैं। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने क्या कहा, आप खुद सुनिए।
मैंने साफ साफ कहा है, अगर देवेंद्र जी को, देवेंद्र जी का मानना है कि महाराष्ट्र में अघोषित आणीबाणी जिसे हम कहते हैं मराठी में, उसका अमल चल रहा है, तो फिर दिल्ली में जो चल रहा है उसका वर्णन वो कैसे करेंगे? अपने ही काश्तकार है जिसे हम अन्नदाता कहते हैं, उसको आप आतंकवादी कहने लगे। और वो देश से, देश के बाहर से आए, उनको न-, नक्सलाइट का सपोर्ट है, इसका सपोर्ट है, क्या वो हमारे अन्नदाता नहीं है? और जो भी व्यक्ति अपने अन्नदाता को टेररिस्ट मानता है, मुझे लगता है कि इंसान कहलाने के लायक नहीं है वो।
मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में आपको बतलाया था कि सही मायने में tukde tukde gang कौन है ये मैं आपको बतलाना चाहता हूं। इन पर गौर कीजिए, ये तो सांसद हैं भोपाल से। मैं ये नहीं कहता हूं कि ये tukde tukde gang हैं, मगर मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि शहीद हेमंत करकरे के बारे में इन्होंने ये कहा था कि मैंने उसे शाप दिया था, कर्स। देश के एक शहीद के बारे में इस तरह के अपशब्द। और मैं ये भी नहीं बोला हूं प्रधानमंत्री ने क्या कहा था आपके स्क्रीन्स पर कि मैं प्रज्ञा को कभी माफ नहीं कर पाऊंगा। माफी तो बहुत दूर की बात है, प्रज्ञा जो है बहुत अपनी जिंदगी आराम से बिता रही हैं। संसद में तमाम जो समितियां होती हैं उनके वो सदस्य बनती हैं, उनके कामकाज में कोई गड़बड़ नहीं है। तो मैं नहीं जानता हूं कि प्रधानमंत्री किसे माफी नहीं देना चाहते थे। अब किसानों के बारे में माननीय प्रज्ञा ने, सांसद प्रज्ञा ने जो कहा है वो आप खुद सुनिए।
ये किसान नहीं है, ये किसानों के वेश में वामपंथी छुपे हुए हैं, कांग्रेसी छुपे हुए हैं, जो देश विरोधी ताकतें कर, जो देश विरोधी लोगों को इकट्ठा करके और किसानों को भ्रमित कर रहे हैं, देश को भ्रमित करने का प्रयास कर रहे हैं।
यानी कि किसानों को देशद्रोही, वामपंथी, congress के हाथों बिक चुके, इस तरह के शब्दों से नवाजना। हम्म? वो किसान जो शांतिपूर्ण ढंग से प्रदर्शन कर रहा है उसको आप लगातार भड़का रहे हो, उसे गालियां दे रहे हो, उसके खिलाफ आपने तमाम मीडिया के सहारे एक बहुत ही गंदा और झूठा प्रोपेगेंडा चलाया हुआ है। आप उसे भड़का रहे हो, मैं बार-बार दोहरा रहा हूं, आप उसे भड़का रहे हो। चूंकि भीड़ में आपको कई सिख दिखाई दे रहे हैं तो आपके पास एकमात्र तरीका है अपना बात रखने का, यह कह डाला कि साहब वो तो खालिस्तानी है। अब आप बताइए ना, जो किसान शांतिपूर्ण ढंग से प्रदर्शन कर रहा है उसे अगर आप खालिस्तानी बताओगे तो tukde tukde gang कौन हुआ? कौन माहौल को भड़काना चाहता है? हम्म अच्छा, यही नहीं, इनके साथ दिक्कत क्या है कि ये ले दे के वही हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम सियासत कर सकते हैं। अब ये बंदा कौन है आप जानते हैं, बीजेपी का जो झूठ तंत्र, आ, मेरा मतलब प्रचार तंत्र का मुखिया amit malviya. अब यहां पर भी इसको कहीं ना कहीं एक अदृश्य काल्पनिक मुस्लिम सिख एकता दिखाई दे रही है, और इस पर इसने क्या टिप्पणी की आपकी स्क्रीन पर। मालवीय कहता है कि जो लोग सिख और मुसलमानों की एकता की बात कर रहे हैं उन्हें इतिहास की कोई जानकारी नहीं है। उन्हें पता होना चाहिए कि आपके सामने यह है महाराजा रंजीत सिंह की मूर्ति और ये लाहौर किले के रानी जिंदान हवेली के ठीक बाहर है, और आप देख सकते हैं कि इसके हाथ काट दिए गए हैं पाकिस्तान में। तो इनसे पूछा जाए कि पाकिस्तान में जो मुसलमान बस रहा है, जो पाकिस्तान में सोच बस रही है, उसका हमारे देश से क्या लेना देना है? मालवीय भैया, क्या तुम पाकिस्तान के अघोषित प्रवक्ता बने हुए हो? तो देखा आपने, किसी ने इससे नहीं पूछा था कोई वजह नहीं था, कोई प्रोवोकेशन नहीं था, मगर बेवजह भड़काना। दो मिसाल मैं आपको दे चुका हूं किसानों को भड़काने की, उन्हें देशद्रोही बताना, उन्हें बिका हुआ बताना, बेवजह एक एक मुस्लिम सिख एक्सेस क्रिएट करना। इसके जरिए क्या पता चल रहा है कि tukde tukde gang कौन है? ये कोई राह चलते सड़क छाप नेता नहीं है। सोच ऐसी है वो एक बात अलग है, amit malviya की या जिस तरह से माननीय प्रज्ञा जी बातें करती हैं वो एक अलग बात है, मगर सवाल यहां पर ये कि ये कौन लोग हैं? ये लोग सांसद हैं, ये पार्टी में अहम पद रखते हैं और ये लोग किसानों को इस तरह से गालियां दे रहे हैं। अब आप मेरे इस सवाल का जवाब दीजिए ना कि tukde tukde gang कौन है? जो लोग माहौल को भड़का रहे हैं, जो माहौल को उत्तेजक कर रहे हैं, वो हैं या कोई और हैं? और इस पर गौर कीजिए, ये कोई हिंदुत्ववादी नेता हैं रागिनी तिवारी, क्योंकि इनका किरदार जब दिल्ली में दंगे हुए थे उस वक्त काफी उभर कर आया था। इन्होंने अपने फेसबुक लाइव्स के जरिए बहुत ही भड़काऊ बयान दिए थे और इन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। अब इन्होंने चेतावनी दे डाली है कि 16 को जो सिख आंदोलन कर रहा है, मैं और मेरे समर्थक उन्हें पाठ पढ़ाएंगे, उन्हें सबक सिखाएंगे। और इस संदेश में जो मैं आपको नहीं सुनाने वाला हूं, मगर मैं क्यों इसकी बात कर रहा हूं मैं आपको बाद में बतलाऊंगा। इस संदेश में यह कह रही कि जिस तरह से हमने जाफराबाद में कुछ लोगों को सबक सिखाया था, वही सबक अब वो उन किसानों को सिखाने जा रही हैं। कई पत्रकारों ने, कई जानकारों ने दिल्ली पुलिस से कहा और उनसे कहा कि देखिए खुलेआम ये औरत जो है वो भड़का रही है, भड़काऊ बयान दे रही है, इस पर एक्शन कीजिए। तो पुलिस ने एक रटा रटाया सा बयान दे दिया कि हम इसकी मंत्रणा कर रहे हैं। इसकी जब कल्पना कीजिए दोस्तों, कोई वामपंथी नेता होता, कोई शर्जील इमाम होता, कोई उमर खालिद होता, कोई वरवरा राव होता, कोई स्टैन स्वामी होता, कोई सुधा भारद्वाज होती, तो आपने तो अब तक उस पर तमाम आतंकवादियों के संदर्भ में इस्तेमाल की जाने वाली धाराएं लगा दी होती, लगा दी होती कि नहीं होती आपने? मगर आज ये शख्स जो कि बीजेपी की कोई सांसद भी नहीं है, कोई amit malviya जैसा कोई आईटी सेल का गुर्गा भी नहीं है, क्षमा करें, amit malviya जैसा आईटी सेल का हेड भी नहीं है, तो ये क्या बतलाता है? ऐसे में ये सवाल उठना लाजमी हो जाता है और ये सवाल मैं रविशंकर जी और Piyush Goyal दोनों से पूछना चाहता हूं कि tukde tukde gang कौन है यहां पर? कौन है जो हमारे समाज को एक एक साधारण आंदोलन को लेकर टुकड़े टुकड़े करना चाहता है, समाज में बेवजह अराजकता पैदा करना चाहता है? क्योंकि देखिए, जब आप शांतिपूर्ण ढंग से किसान आंदोलन कर रहा है, जब आप उसे बदनाम करते हैं, जब आप उसे खालिस्तानी बताते हैं, जब आप बेवजह एक एक्सेस क्रिएट करते हैं। अब देखिए ना, अमेरिका में या लंदन में कोई कट्टरवादी सिख संगठन अगर महात्मा गांधी की मूर्ति पर खालिस्तान का झंडा लगा देता है तो उसका दोष हमारे किसानों को पर कैसे मढ़ा जा सकता है? उन वाहियात लोगों का क्या लेना देना है मेरे देश से या उन किसानों से? हम क्यों उन आतंकवादियों को, उन कट्टरपंथी सोच वाले लोगों को हमारे किसानों से जोड़ रहे हैं? और ऐसे में जो लोग उन आतंकवादियों को, उन कट्टर सोच के लोगों को मेरे किसान भाइयों से जोड़ रहे हैं, वो लोग tukde tukde gang हुए या वो किसान जो आज की तारीख में प्रदर्शन कर रहा है? खैर, न्यूज़ चक्र में आपके सामने ये मुद्दे उठाने का मकसद यही था कि देखिए, किसान आज भी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं वो शांतिपूर्ण ढंग से आंदोलन कर रहा है, सत्याग्रह का रास्ता अख्तियार कर रहा है। मुझे डर इसी बात का है दोस्तों कि लगातार इस तरह की खबरें भी आ रही हैं कि भारतीय जनता समर्थित जो किसान गुट हैं वो इस पूरे आंदोलन को एक अलग दिशा देने को तैयार हैं या मोड़ने को की कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा एक समानांतर एक गुप्त एजेंडा जारी है जिसके जरिए किसान को बदनाम किया जा रहा है, हाँ? और उसकी मंशा पर सवाल उठाए जा रहे हैं। तो ये तमाम चीजों से देखिए, आपको ये समझना पड़ेगा कि इस किसान के पीछे बैकिंग किसी की हो ना हो, मगर वो अपने मुद्दों को लेकर इमोशनल है। और जब आप एक इमोशनल इंसान को, एक संवेदनशील इंसान को टारगेट करते हैं, निशाना कर, बनाते हैं, बदनाम करते हैं, तो वो भी बौखला सकता है। इसलिए आज मेरी किसान भाइयों से भी अपील है, किसान दोस्तों से भी अपील है कि अपने इस मंच को किसी भी सूरत में किसी कट्टरवादी ताकत, किसी एक्सट्रीम सोच, चाहे वो वामपंथी हो या दक्षिणपंथ हो, उसके हाथों आप मोहरा ना बनने दें, क्योंकि कई लोग आएंगे अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने। कृपया इस तरह से किसी को कोई मौका ना दें। आपका बहुत कड़ा इम्तिहान है। सरकार को इन सवालों का कोई जवाब नहीं देना होता है। हमारे यहाँ बड़ी-बड़ी घटनाएं हो जाती हैं, मीडिया सरकार से सवाल ही नहीं पूछता है, मगर आपसे सवाल पूछा जाएगा। आपके एक मंच पर किसी ने कोई अनाप, अ, उल्टा सीधा नारा लगा दिया तो पूरे आंदोलन को बदनाम कर दिया जाएगा, जैसे कि हो भी रहा है। मगर मेरी आपसे अपील है कि आप लोग संयम से काम लें, क्योंकि अब तक जिस तरह से ये आंदोलन हुआ है वो एक बहुत ही सकारात्मक ऊर्जा वाला आंदोलन है। इसे आगे जारी रखें बिल्कुल इसी अंदाज में। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।